दोस्तों, मुझे अर्जेंट में loan की जरूरत थी। loan लेने के लिए मैंने इस एप्लीकेशन का इस्तेमाल किया। इस एप्लीकेशन के माध्यम से मुझे पैंतीस हज़ार रुपए से लेकर के तीन लाख रुपए तक का loan दिया जा रहा है, जिस loan को मैं डायरेक्टली अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकता हूं, जो कि अगले दो मिनट के अंदर अंदर मेरे बैंक अकाउंट में आ भी जाएगा। और दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको ये loan अपने बैंक अकाउंट में लेकर भी दिखाने वाला हूँ। सो दोस्तों, आज एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में बात करने वाले हैं जिस एप्लीकेशन से आप बहुत ही आसानी से loan ले सकते हो। कौन सा एप्लीकेशन है, loan किस तरीके से ले सकते हैं, कितना इंटरेस्ट मिलता है, कितना loan मिलता है, पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिलने वाली है, क्योंकि यहाँ पर मैं loan को अप्लाई करने वाला हूँ। सबसे पहले हम loan के बारे में और loan के एप्लीकेशन के बारे में जरूर बात करेंगे, ताकि हमें क्लियर हो पाए यार एप्लीकेशन हमारे लायक है या नहीं, हम यूज करें ना करें, loan मतलब यहाँ मिलेगा, सही है गलत है, जो भी चीज़ है सारा कुछ हम पहले क्लियर करते हैं। दोस्तों, ये है वो एप्लीकेशन जिस एप्लीकेशन के माध्यम से हम यहाँ पर loan लेने वाले हैं। इस एप्लीकेशन का नाम है स्टार्स फिन, जो कि आपको प्ले स्टोर पर देखने को मिल जाएगी। हालांकि इस एप्लीकेशन का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। और मैं आपको बताना चाहूंगा, इसके डाउनलोड की बात करें तो आप देख सकते हैं दस मिलियन प्लस डाउनलोड, यानी कि एक करोड़ से ज्यादा लोगों ने इस एप्लीकेशन का यूज किया हुआ है। इसके बाद हम रेटिंग की बात करें तो 3.8 की रेटिंग है। रेटिंग हालांकि अगर चार से प्लस हो तो ज़्यादा अच्छा रहता है। हालांकि हम यहाँ रेटिंग पे क्लिक कर लेते हैं। यहाँ पे दोस्तों हम ऑल रिव्यू पे क्लिक कर देते हैं और यहाँ पे देखते हैं यार स्टार्टिंग में हमें देखने मिला कि फाइव स्टार इस एप्लीकेशन को दिया गया, किसी ने दिया, फिर इसके बाद एक स्टार, एक स्टार, एक स्टार, यानी काफी लोगों ने बोला भाई खराब एप्लीकेशन है। और आगे चलते हैं, यहाँ पर भाई पांच स्टार भी किसी ने लोगों ने दिया, किसी ने बताया कि भाई बहुत फास्ट अप्रूवल हमें loan मिल चुका है, बहुत आसानी से मिल चुका है। इस तरीके से लोगों का अलग अलग एक्सपीरियंस है, ज़्यादा लोगों ने एक स्टार दो स्टार दे रखा है, किसी ने फाइव स्टार भी दे रखा है, सबका अपना अलग अलग एक्सपीरियंस होगा। लेकिन आज हम इस एप्लीकेशन के माध्यम से अपना खुद का loan अप्लाई करेंगे। खुद के loan को अप्लाई करने के बाद ये देखेंगे कितना टाइम लगता है हमारे बैंक अकाउंट में आने के लिए, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगते हैं, कितना हमसे फालतू पैसा लिया जाता है, सारा कुछ चेक करेंगे। फिर हम देखेंगे भाई हमें कितना स्टार इस एप्लीकेशन को देना चाहिए या फिर इस एप्लीकेशन से loan लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। ये पूरी जानकारी हमें जब मिलेगी जब हम खुद से चीज को अपनी तरफ से एक्सपीरियंस करके देखेंगे। तो चलिए दोस्तों, एक बार loan को यहाँ पे पहले अप्लाई करके देख लेते हैं। इस एप्लीकेशन के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, सिंपल से आप इस पर क्लिक करेंगे और आपको प्ले स्टोर पर जाकर के इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है और यहाँ पे कंटिन्यू पे सिंपल सा क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपनी लैंग्वेज को सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है, प्रोसेस पे क्लिक कर देना है। आपसे कुछ परमिशन मांगी जाएगी जिसको आपको अलाउ कर देना है। इसके बाद जो भी आपका सिम होगा, जिस सिम के माध्यम से इसको लॉगिन करना चाहते हैं, जो नंबर के माध्यम से, सिंपल से आप इसको सेलेक्ट कर लेंगे। इसके जस्ट बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, ओटीपी भी आप डाल लेंगे। आपके pan card में जो नाम दिया गया उस नाम को पूरा पूरा एंटर कर लेंगे, अपने pan card का नंबर डाल लेंगे। यहाँ पर नीचे आपको एक टिक कर लेना है कि क्या आपको इनकी जो भी नोटिफिकेशन है आपको व्हाट्सएप पे चाहिए, तो आप उस पर टिक कर सकते हैं। इसके जस्ट बाद आपको कंटिन्यू पे सिंपल सा क्लिक कर लेना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर बताया था कि अगर आपको यहाँ पे पैंतीस हजार रुपए का loan चाहिए तो आप नीचे क्लिक करके पैंतीस हजार रुपए के loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं, या अगर आपको ऐसा लगता नहीं आपको तीन लाख रुपए तक का loan चाहिए तो आप पहले वाले पे क्लिक करके loan के लिए अप्लाई कर पाएंगे। अगर आप यहाँ पे तीन लाख रुपए तक का loan अप्लाई करेंगे तो आपको यहाँ पे छत्तीस महीने तक का टाइम दिया जाएगा, छत्तीस महीने आप इसको रिपेमेंट कर पाएंगे। अगर आपका loan का अमाउंट पैंतीस हजार रुपए तक होता है तो आपको यहाँ पे बारह महीने तक का टाइम दिया जाएगा। फाइनली दोस्तों, अगर आपको पैंतीस हजार रुपए तक की loan की जरूरत हो तो आप नीचे वाले पे क्लिक करेंगे तो आपका बहुत छोटा सा प्रोसेस होगा, उसके माध्यम से आप यहाँ पे loan के लिए अप्लाई कर पाएंगे। लेकिन अगर आपको ऐसा लगता नहीं यार मैं ट्राई कर लेता हूँ, मुझे अगर पैंतीस हजार रुपये ज़्यादा तक का loan मिल जाता ज़्यादा अच्छा रहेगा, तो इसके लिए आप पहले वाले पे चेक एलिजिबिलिटी सैंपल्स आप क्लिक कर देंगे।
इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अपने आधार कार्ड को वेरीफाई करना पड़ेगा और अपनी केवाईसी कंप्लीट करना पड़ेगा। इसके लिए सिंपल सा कंप्लीट ई केवाईसी पर आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों टर्म कंडीशन एक्सेप्ट करेंगे और प्रोसेस टू डिजी लॉकर पे क्लिक कर देंगे, क्योंकि डिजी लॉकर के माध्यम से आपके यहाँ पर केवाईसी कंप्लीट की जाएगी। इसके लिए सिंपल से आप अपने आधार कार्ड का नंबर डाल देंगे, जो कैप्चर आपके सामने दिखाया जाएगा उस कैप्चर को आप फिलअप कर देंगे, नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। आपके आधार कार्ड से जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा उस पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को डालकर आप यहाँ पे सबमिट कर देंगे। इसके बाद दोस्तों आपके डिजी लॉकर की परमिशन को अलाउ करने के लिए कहा जाए, इसको आप अलाउ कर देंगे। इसके बाद देखेंगे दोस्तों आपकी जो डिजी लॉकर से आधार कार्ड की वेरिफिकेशन है वो सक्सेसफुली यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगी। इसके बाद दोस्तों आपको अपने बैंक की डिटेल डालनी है, जिस बैंक में आप इस बैलेंस को ट्रांसफर करना चाहते हैं। इसके लिए सबसे पहले अपने बैंक अकाउंट का नंबर डाल देंगे, दोबारा से अपने बैंक अकाउंट नंबर इंटर कर देंगे। इसके बाद आपको एफएफसी कोड को इंटर कर देंगे और सिंपल सा कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों आपके बैंक का नाम हो गया, अकाउंट नंबर हो गया, एफएससी कोड हो गया, ब्रांच का नेम हो गया, ये सारा कुछ आपको यहाँ पे दिखा दिया जाएगा। उन सबको देखेंगे और सिंपल सा कंटिन्यू पे आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर अपने डॉक्यूमेंट को आपको वेरीफाई करना पड़ेगा, जिसके लिए सबसे पहले अपनी सेल्फी को यहाँ पर अपलोड कर देंगे। इसके बाद अपने pan card की फोटो यहाँ पर अपलोड कर देंगे और इसके बाद अपने आधार कार्ड की फोटो को अपलोड कर देंगे, आधार कार्ड के नंबर को यहाँ पे एंटर कर देंगे। इसके जस्ट बाद आपको कंटिन्यू पे सिंपल सा क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे अपनी पर्सनल डिटेल को फिलअप करना है, जिसमें कि आपकी पर्सनल ईमेल आईडी होगी, आपकी मंथली इनकम कितनी है आप उसको यहाँ पे एंटर कर देंगे, आप किस कंपनी में जॉब करते हो, आपका मतलब सर्विस क्या चीज़, मतलब किस पोस्ट पे आप जॉब करते हो, और जो आपका परमानेंट एड्रेस है उस एड्रेस को कंप्लीट यहाँ फिलअप कर दोगे। सारा कुछ आपको ध्यान से फिलअप कर देना है। इसके जस्ट बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे E N A C H करना है। ये चीज़ क्या तो मैं आपको थोड़ा सा क्लियर करना चाहूंगा, यानी कि आपको यहाँ पे परमिशन देनी है, जो आप यहाँ पे loan को ले रहे हो उस loan को आप अपने बैंक अकाउंट में लोगे, उसकी परमिशन दोगे, उसको ऑटो डेबिट भी सेट कर सकते हो, ताकि हर महीने जो ईएमआई होगी आप पे करना चाहते हो आपके अकाउंट से ऑटोमेटिक डेबिट हो जाया करेगी। इसके लिए हम सिंपल सा generate E N A C H पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे सारी डिटेल दिखा दी जाएगी। इसको वेरीफाई करने के लिए आप दो तरीके से कर सकते हैं, एक तो होता है आप नेट बैंकिंग के माध्यम से कर लीजिए, दूसरा होता है आपके डेबिट कार्ड के माध्यम से कर लीजिए। नेट बैंकिंग सबके पास तो नहीं होता, लेकिन डेबिट कार्ड हर किसी के पास होगा, तो सिंपल से आप डेबिट कार्ड को सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद आप इसको स्क्रॉल करके नीचे के साइड आएंगे, इसके टर्म कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे, जस्ट प्रोसेस पे क्लिक कर देंगे। फाइनली दोस्तों यहाँ पर हमें क्लियरली मेंशन कर दिया गया कि आपको पैंतीस हजार रुपए की लिमिट दी गई है, अप्रूव की गई है। हम तो इस चीज़ से ट्राई कर रहे थे, अगर पैंतीस हजार रुपये ज़्यादा मिल जाए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो यहाँ पर आपको एक बात ध्यान में रखना है, अगर आपकी एलिजिबिलिटी, आपके सिविल हो गया, आपके इनकम हो गया, इसके अकॉर्डिंग हो सकता है कि आपको यहाँ पर लिमिट ज़्यादा और कम भी दी जा सकती है। जैसा कि हमारे केस में अगर पैंतीस हज़ार रुपये दी गई है, जिसको हम बारह महीने तक के लिए ले सकते हैं, ठीक है। तो इसके लिए हम सिंपल सा क्या करेंगे, नीचे टर्म कंडीशन दी गई है, इसको हम एक्सेप्ट करेंगे और गेट फंड नाउ पे सिंपल सा क्लिक कर देंगे। इसके बाद देखेंगे हमारा जो प्रोसेस था वो कंप्लीट हो चुका है, लेकिन अभी भी हमारे बैंक अकाउंट में ये बैलेंस बिल्कुल भी नहीं आया। उसको लेने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, चलिए मैं आपको क्लियर समझा देता हूँ। इसके लिए दोस्तों हम दोबारा से चलते हैं सेम उसी एप्लीकेशन में। एप्लीकेशन में आने के बाद देखें आपको होम पेज पे दिखाया जा रहा है कि कंग्रेचुलेसन, आपका यहाँ पर loan अप्रूव हो चुका है, आपकी लिमिट अप्रूव कर दी गई है।
जिसमें हमें यहाँ पे पैंतीस हज़ार रुपये का loan यहाँ पे अप्रूव किया गया है। और फाइनली यहाँ पे देखेंगे एक सर्कल से बनाया गया है। इस सर्कल में आप देखेंगे कि इसमें अगर आपको मान लीजिए ठीक है पैंतीस हज़ार टोटल हमें अप्रूव की गई है। अब मान लीजिए मुझे ऐसा लगता है नहीं यार मुझे जरूरत है यहाँ पे बीस हज़ार रुपये की या दस हज़ार रुपये की या पाँच हज़ार रुपये की है, तो यहाँ पे मिनिमम मैं एक हज़ार रुपये ले सकता हूँ और मैक्सिमम की बात करें तो हम यहाँ पे पैंतीस हज़ार रुपये ले सकते हैं। अब जितनी आपको जरूरत हो उसको आप स्क्रॉल करके सेट कर सकते हो, उतना अमाउंट अपने बैंक अकाउंट में आप ट्रांसफर कर सकते हो। तो फाइनली हम यहाँ पे टोटल पैंतीस हज़ार रुपये ही ट्रांसफर करने वाले हैं। फाइनली मैंने यहाँ पे पैंतीस हज़ार रुपये सेलेक्ट कर लिया। चॉइस your EMI plan पे सिंपल हम क्लिक कर देते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको टाइमिंग दिया जा रहा है कि आप कितने महीने के लिए इस loan को लेना चाहते हैं, जिसमें कि तीन महीने से लेकर बारह महीने तक आपको टाइम दिया जा रहा है। जितना लंबे समय के लिए लेंगे उतना ही ज़्यादा आपके ऊपर इंटरेस्ट लगता है। आपको अब आपको देख लेना है कि कितने समय आप उसको रिपेमेंट कर सकते हैं, उतना ही टाइम आप यहाँ पे चॉइस कर लीजिएगा। फाइनली जिसमें कि हम यहाँ पे पैंतीस हज़ार रुपये का जो loan ले रहे हैं बारह महीने के लिए ले रहे हैं, इसकी हर महीने की ईएमआई आएगी तीन हज़ार छः सौ बाईस रुपये। और दोस्तों यहाँ पर आपको एक बात और ध्यान रखना, जब आप पैंतीस हज़ार रुपये loan के लिए अप्लाई कर रहे हो, जो आपके बैंक अकाउंट में जो अमाउंट आएगा वो आएगा तैंतीस हज़ार नौ सौ उनतीस रुपया। इसके बाद दोस्तों इस बात को भी ध्यान रखेंगे, जो आप उनको टोटल रिपेमेंट कर रहे हो बारह महीने में वो होगा चौंतीस हज़ार सात सौ पचपन रुपया। सो दोस्तों मैं इस loan को पहले अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर लेता हूँ, इसके बाद मैं आपको एक बार कैलकुलेशन करके बताता हूँ कि हमने इनको टोटल कितना फालतू पैसा दिया हुआ है। तो यहाँ नीचे हम टर्म कंडीशन को एक्सेप्ट करते हैं। इसके बाद हमने अपना बैंक अकाउंट डिटेल पहले से ऑलरेडी सेट कर दिया था, फिलअप कर दिया था। सिंपल उसको कंफर्म पे क्लिक करेंगे। इसके जस्ट बाद देखेंगे हमारे बैंक अकाउंट में तैंतीस हज़ार नौ सौ उनतीस रुपया बैंक अकाउंट में डायरेक्टली ट्रांसफर होकर दो मिनट के अंदर आ चुका है। सो दोस्तों इस तरीके से loan हमारे बैंक अकाउंट में आ चुका है। अब एक सवाल ये बनता है, अगर हमें loan को अगर यहाँ पे पे करना हुआ तो मैनुअली हम पे कर सकते हैं क्या? हाँ, बहुत आसानी से आप पे कर सकते हो। इसी एप्लीकेशन में आ जाओगे, आपको यहाँ पे पे नाउ का ऑप्शन मिल रहा है, आपको डेट भी दिखाया जा रहा है कि इस डेट तक आपको पे करना है, तो आप उससे एक दो दिन पहले यहाँ पे पे नाउ पे क्लिक करके अपना पेमेंट आसानी से आप कर पाएंगे। इसके अलावा दोस्तों एक अच्छी बात यह भी है कि आप जब इसको रीपेमेंट कर दोगे तो आपके अकाउंट में दोबारा से फंड दिखाई देने लग जाएगा और दोबारा अगर आपको जरूरत पड़ती है तो आप यहाँ से उस पैसे को ट्रांसफर कर सकते हो। सो दोस्तों यहाँ पर मैंने सारा कुछ कैलकुलेशन करके लिख लिया है कि ये loan हमारे लिए कितना महंगा पड़ेगा, कितना सस्ता पड़ेगा, कितना हमसे फालतू पैसा लिया जा रहा है, ताकि आसानी से आप समझ पाएं कि आपको यहाँ से loan लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए। तो यहाँ पे सबसे पहली बात, हमें पैंतीस हज़ार रुपये loan के लिए अप्लाई कर रहे हैं, लेकिन हमारे बैंक अकाउंट में आता है यहाँ पर तैंतीस हज़ार नौ सौ उनतीस रुपया, यानी कि एक हज़ार इकहत्तर रुपये पहले से ही माइनस करके हमारे बैंक अकाउंट में दे रहे हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे एक लाइन भी इन्होंने मेंशन कर रखी है, एक डेट दे रखा है। जैसे मान लीजिए अगर आज आपने loan ले लिया है, आज से अगर आप दस दिन बाद पंद्रह दिन के बाद जो भी आपको डेट दी गई है उस डेट तक अगर आप पेमेंट यहाँ पे वापस कर देते हो, पूरी पेमेंट आप अगर वापस करते हो तो उस केस में सिर्फ दो परसेंट का यहाँ पे प्रोसेसिंग चार्ज ही लगाया जाएगा। यानी अगर हम इस loan के बारे में बात करें पैंतीस हज़ार रुपये का, अगर हम यहाँ पे पूरा पूरा वापस कर देते हैं तो यहाँ पे सिर्फ हमें एक हज़ार इकहत्तर रुपये ही महंगा पड़ेगा। अगर हम इसको ई एम आई पे चॉइस कर नहीं, हम चाहते नहीं हम इसको यार बारह महीने की ई एम आई में पे करेंगे, तो उस केस में हम थोड़ा सा कैलकुलेशन करके और समझ लेते हैं। तो यहाँ पर जो हमारी ई एम आई आएगी, अगर हम पैंतीस हज़ार रुपये का loan लेते हैं बारह महीने के लिए तो छत्तीस सौ बाईस रुपये यानी तीन हज़ार छः सौ बाईस रुपये की ई एम आई आएगी। और तीन हज़ार छः सौ बाईस को मल्टीप्लाई करते हैं अगर हम बारह से, तो आप देखेंगे हम इनको टोटल पे करते हैं तिरालीस हज़ार चार सौ चौंसठ रुपया।
तिरालीस हज़ार चार सौ चौंसठ रुपये पे करते हैं। अब हम ये देख लेते हैं हमारे बैंक अकाउंट में कितना आ रहा है और इनको हम टोटल कितना पे कर रहे हैं। तो दोस्तों, अगर हम पैंतीस हज़ार रुपये loan के लिए अप्लाई कर रहे हैं और इनको बारह महीने के अंदर अंदर यहाँ पे तिरालीस हज़ार चार सौ चौंसठ रुपये देते हैं, तो पैंतीस हज़ार में आप जब तिरालीस हज़ार चार सौ चौंसठ को माइनस करते हो तो आप देखेंगे नौ हज़ार पाँच सौ पैंतीस रुपये हम इनको फालतू देते हैं। लेकिन नौ हज़ार पाँच सौ पैंतीस रुपये नहीं हुआ, क्योंकि एक हज़ार इकहत्तर रुपये इन्होंने पहले से माइनस करके हमारे बैंक अकाउंट में जो पैसा को डाला हुआ है, अगर हम उसको भी यहाँ पे जोड़ देते हैं तो दस हज़ार छः सौ छः रुपये हो जाता है। या फिर आगे से मोटा मोटा हम बोलें कि साढ़े दस हज़ार रुपये का कम से कम आपको ऊपर फालतू पैसा लिया जाएगा जब आप पैंतीस हज़ार रुपये का मात्र loan लेते हो बारह महीने के लिए। तो भाई मेरे हिसाब से इस loan को आपको बिल्कुल भी नहीं लेना चाहिए। इसी तरीके से आप अपना कैलकुलेशन करके देख सकते हो कि अगर मान लीजिए अगर आपने तीस हज़ार का लिया, चालीस हज़ार का लिया, पचास हज़ार रुपये loan लिया, जितने का भी loan लेते हो तो लगभग आपको इस तरीके से ये इतना महंगा पड़ेगा। और मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, देखो इस मैं कोई पैसा लेकर वीडियो नहीं बना रहा, पैसा लेता तो भी मैं जो रियलिटी तो वो रियलिटी बताता। सो दोस्तों मैं आपको ये बात क्लियर करके चलना चाहूँगा कि यहाँ पर मैंने कई सारे एप्लीकेशन से loan लिया भी है, जिनके बारे में मैंने वीडियो बनाकर ऑलरेडी आपके साथ शेयर भी किया हुआ। उन सब में से सबसे ज़्यादा महंगा मुझे यहाँ पर इस एप्लीकेशन के बारे में लगा। फिलहाल मैं अपने चैनल पर यही ट्राई कर रहा हूँ कि मैं सभी एप्लीकेशन के बारे में रिव्यू करूँ, एप्लीकेशन के इंटरेस्ट के बारे में देखूँ, सारी जानकारी आपके साथ शेयर करूँ, ताकि अगर आपको कभी भी इमरजेंसी में पैसे की जरूरत पड़े तो आप एक बार डिसाइड कर पाए हम कौन से एप्लीकेशन के साथ जाएं, ताकि ऐसा ना हो कि हमारी मजबूरी का फायदा उठाया जाए और हमसे एक दुगना पैसा वसूला जाए। इससे पहले भी हमने यहाँ पे मनी भी हो गया, क्रेडिट भी हो गया, किस्त एप्लीकेशन हो गया, इन सबसे loan के लिए ट्राई करके देखा हुआ है। उन सब में से सबसे महंगा मुझे इसलिए लगा क्योंकि उन सब में हमें टाइम भी ज़्यादा दिया जाता है और टाइम के साथ पाँच छः हज़ार, सात हज़ार या आठ हज़ार महंगा पड़ता है, लेकिन यहाँ पे दस हज़ार, ग्यारह हज़ार रुपये महंगा पड़ता है, उस हिसाब से बहुत ज़्यादा महंगा मुझे लग रहा है। फाइनली आपका क्या कहना है प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा इस एप्लीकेशन के बारे में और इस loan के बारे में। इसके अलावा भी दोस्तों आपसे ये कहना चाहूंगा, जब आपको बहुत ज़्यादा इमरजेंसी हो, बहुत ज़्यादा मजबूरी हो, कोई भी ऑप्शन नहीं मिल रहा हो, बिल्कुल फटी पड़ी हो, तब जाकर आपको loan के लिए ट्राई करना चाहिए, चाहे आप कहीं से भी ट्राई करो। हालांकि सबसे पहले आपको मेरे और वीडियो को देख लेना चाहिए अगर आपको loan की जरूरत हो, ताकि आप पाँच दस मिनट अगर अपना यहाँ पे टाइम देते हो तो कम से कम अपना दो चार हज़ार पाँच हज़ार रुपये बचा ही लोगे। अगर नहीं आपको देखना है तो कोई बात नहीं, आपको जो अच्छा लगता है आप अपनी मर्जी से वो कर सकते हो, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। फाइनली बस मेरा यही कहना था कि आप loan जब भी लो इमरजेंसी में लो और देख के सोच समझ के सही जगह से लो। फाइनली यहाँ तक के लिए अगर इस loan के बारे में बात करूँ, इस एप्लीकेशन के बारे में बात करूँ, मेरी तरफ से तो बिल्कुल ना है, क्योंकि मैंने पूरी जानकारी शेयर की, आपने पूरी वीडियो को देखा, सारी चीज़ आपको खुद को समझ में आ गई होगी। फाइनली इस वीडियो के लिए एक लाइक तो बनता है, हमारे चैनल पर जाकर आपको और भी loan वाली वीडियो देखने को मिल जाएंगे। चलिए फिर मिलता है किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।